तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एकदम ठंडी ठंडी एकदम बहुत ही बढ़िया rasmalai की रेसिपी। और ये rasmalai ना आप घर पे बहुत इजी स्टेप को फॉलो करके बना सकते हैं। ये देखिए इतनी बढ़िया rasmalai बनेगी ना कि जैसे ही आप इसे कट करेंगे, खाएंगे, तुरंत मुंह में घुल जाएगी। बाज़ार से अच्छी बनाएंगे और हेल्दी बनाएंगे। तो ये देखिए कितनी बढ़िया rasmalai यहाँ पे बनके तैयार हुई है। तो आप घर पे ही ये इतनी महंगी मिठाई घर पे बहुत आराम से सस्ते में बना सकते हैं और खूब सारा बना के रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे डेढ़ लीटर गाय का दूध लिया हुआ है। गाय का दूध क्या होगा ना, एक तो जो हमारे जो इसमें rasmalai जो है ना वो स्पॉन्जी बनेगी, बहुत बढ़िया अच्छे तरीके से फूलेगी। तो यहाँ पे हमें देखिए मैंने डेढ़ लीटर गाय का दूध लिया है। इसको हम चला लेंगे थोड़ा सा और इसको बॉईल आने देंगे। तो देखिए बॉईल आ चुका है यहाँ पे और गैस को ना हम थोड़ा सा स्लो पे कर देंगे अब। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा देखिए मैंने इसको थोड़ा सा ठंडा किया। अब यहाँ पे मैं इसमें डाल रही हूँ विनेगर। तो यहाँ पे देखिए वन फोर्थ कप मैंने विनेगर लिया हुआ है। थोड़ा थोड़ा डाल के अब दूध को फाड़ेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे दूध को फाड़ लेते हैं पहले और देखिए तुरंत ही दूध फट जाएगा। इस तरह से थोड़ा थोड़ा डालेंगे और इसको चलाएंगे। देखिए दूध फट चुका है। थोड़ा सा मैं और डालूंगी ताकि जो इसका ग्रीनिश पानी होता है ना वो दिखने लग जाए। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा और मैंने डाला है, पूरा मैं यहाँ पे यूज़ नहीं करने वाली हूँ। जितने में आपका ये जो पनीर, पनीर जो है छेना निकल के आ जाए ना, ये देखिए अब अच्छे तरीके से फट चुका है और इतना यहाँ पे विनेगर बच गया है। तो अब मैं साइड में रखती हूँ और इसको छान लेते हैं छेना को। देखिए यहाँ पे एक मैंने कॉटन का कपड़ा रखा हुआ है और इसको छान लेना है। छानने के बाद इसको ठंडे पानी से धो लेना है ताकि विनेगर का जो असर है वो निकल जाए सारा। देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पे मैं अच्छे से इसको धो के फिर छान लेती हूँ। और यहाँ पे जो इसका पानी बचेगा ना वो आप आटा गूंदने में यूज़ कर सकते हैं। इससे रोटी या पूड़ी में भी आप यूज़ कर सकते हैं। आटा और पूड़ी जो है ना बहुत ही सॉफ्ट यहाँ पे रोटी और पूड़ी बन के तैयार होएगी। तो यहाँ पे देखिए इसको मैंने यहाँ पे थोड़ा सा निचोड़ लिया है। अब यहाँ ये जो पानी बच गया है इसको आप यूज़ कर सकते हैं रोटी गूंदने में या पूड़ी बनाने में। तो बस यहाँ पे अब देखिए फिर दोबारा से मैं इसको धो रही हूँ और धोने के बाद इसको अच्छे से हमें धो लेना है। इसके बाद इसको अच्छे से इसका देखिए पानी सारा निकाल देना है। यहाँ पे अच्छे से इसको निचोड़ लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं निचोड़ना है, इसमें थोड़ा बहुत मॉइस्चर रहने देना है। नहीं तो अगर ये पूरा सूख गया ना तो फिर अच्छे से जो है ना हमारे जो rasmalai है वो फूलेगी नहीं। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा इसको निचोड़ना नहीं है। तो बस यहाँ पे देखिए इसको अच्छे से मैं निचोड़ रही हूँ और निचोड़ने के बाद ना इसको यहाँ पे देखिए मैं बांध के रख दूँगी और लटका दूँगी। यहाँ पे मैं इसको कम से कम एक घंटे के लिए मैं इसको बांध के रख दूँगी, लटका दूँगी, या आप इसको आधा घंटा तो बांध के रखिए। और इसका जो है ना फिर ये जो मॉइस्चर है वो अपने आप ही निकल जाएगा और जितना रहना चाहिए मॉइस्चर उतना ही रहेगा। ऐसा करके बनाएंगे ना तो बहुत बढ़िया आपकी rasmalai बनके तैयार होगी।
एक घंटे बाद देखिए सारा इसमें से मॉइस्चर अच्छे से निकल गया है और छेना भी बहुत ज़्यादा सूखा नहीं है, बहुत ही बढ़िया और अच्छा सा इसमें है, अच्छा खासा मॉइस्चर है। तो यहाँ पे पनीर जो छेना है इसको हम यहाँ पे अच्छे से यहाँ पे देखिए पहले इसको क्रम्बल कर लेते हैं और इस तरीके से यहाँ पे देखिए इसको हथेली से आ, मसल मसल के इसको अच्छे तरीके से चिकना कर लेना है। तो यहाँ पे जब ये चिकना हो जाएगा अच्छे तरीके से, देखिए अच्छे तरीके से यहाँ पे चिकना हो गया है। इसको आपको जितने अच्छे तरीके से इसको मसलेंगे ना, rasmalai उतनी ही बढ़िया बनेगी, फटेगी नहीं। तो बस यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से मसल लिया। अब यहाँ पे मैं आधा चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ, आप अरारोट भी डाल सकते हैं पर ज़्यादा नहीं चाहिए, थोड़ा सा ही डालना है। और फिर से इसको एक बार अच्छे से मसल लेना है। देखिए यहाँ पे बिल्कुल भी दाना नहीं रहना चाहिए इसमें, ऐसे ही आप रसगुल्ले भी बना सकते हैं इसमें। यही जो स्टेप्स हैं वो फॉलो करके rasmalai के लिए हम इसको चपटा करके बनाएंगे, आप रसगुल्ले के लिए गोल गोल करके बना सकते हैं। तो बस यहाँ पे देखिए ये तैयार है और इसको मैं ढक के रख दूँगी जब तक हम इस जो है rasmalai की जो है मलाई तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध लिया हुआ है, गाय का और फुल फैट मिल्क जो है मिक्स करके लिया है मैंने। आप कोई भी एक दूध का बना सकते हैं। दूध जब यहाँ पे बॉईल हो गया तो इसमें आधा कप मैंने चीनी डाल दिया है और फिर से इसको अच्छे से चीनी घुलने तक मैं पका रही हूँ अच्छे से दूध को। तो देखिए दूध भी अच्छे से पक गया है, थोड़ा सा कम भी हो गया है। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ केसर वाला दूध। मैंने केसर के लच्छे कुछ दूध में भिगो के रख दिए थे तो वो मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ और फिर से इसको पकाया मैंने थोड़ी देर। अब यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट डाल दे रहे हैं, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने बादाम और यहाँ पे पिस्ता डाला है बारीक काट के और ये देखिए यहाँ पे अच्छे से इसको मैं पका रही हूँ। केसर भी अपना यहाँ पे कलर कुछ देर में छोड़ देगा। तो बस आधा चम्मच यहाँ पे इलायची पाउडर डालेंगे और फिर से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो बस यहाँ पे हमारा जो थोड़ा सा इसको पकाना है, बहुत गाढ़ा नहीं करना है। ज़्यादा गाढ़ा कर देंगे ना तो rasmalai के अंदर ये दूध नहीं जाएगा। तो बस ये पक के तैयार है, इसको साइड रखते हैं और करते हैं चाशनी की तैयारी। डेढ़ कप मैं यहाँ पे चीनी डाल रही हूँ और यहाँ पे छः कप पानी डाल देंगे। जिस कटोरी से आप चीनी डालेंगे उसी कटोरी से आप पानी यहाँ इसमें डालिए। बस छः कट कप मैंने यहाँ पे डाला है चीनी, पानी सॉरी। तो बस यहाँ पे अब अच्छे से चीनी को मेल्ट करेंगे और बॉईल आने का वेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसको एक बार मिक्स कर दिया। अब यहाँ पे देखिए ये भी, इसको भी रेस्ट करते हुए कम से कम पंद्रह से बीस मिनट हो चुका है। तो बस अब यहाँ पे देखिए rasmalai बनाना शुरू करते हैं। यहाँ देखिए जितनी भी आप छोटी या बड़ी rasmalai बनाना चाहते हैं या गोल अंगूरी rasmalai बनाना चाहते हैं तो अंगूरी के लिए आप छोटी छोटी गोल करके बना सकते हैं। मैं यहाँ पे जैसे मार्केट में चपटे में मिलती है ना, मैं वैसे बना रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे हाथ से इसको दबा लेंगे और यहाँ पे इसी तरीके से सारी जो ये जो rasmalai है ना, ये मलाई बोल सकते हैं इसको, वो बना के तैयार करेंगे। देखिए इस तरीके से बहुत इजी है इसको बनाना, एक बार बना के देखिए, एक बार में ही परफेक्ट बन के तैयार होगी। देखिए अब देखिए चाशनी यहाँ खौलने शुरू हो गई है और यहाँ पे अब एक एक करके डालेंगे। बॉयल इसमें बना रहना चाहिए, बॉयल नहीं इसमें टूटना चाहिए। अगर बॉयल इसमें बंद हो गया तो ये जो हमारा छेना है ना, ये फट जाएगा, तो इस बात का ध्यान रखना है। थोड़ा सा डालने के बाद एक पीस फिर रुकें, फिर थोड़ी देर जब बॉयल अच्छे से आने लग जाए फिर डालें। या मैंने एडिट किया हुआ है इसीलिए आपको यहाँ पे जल्दी जल्दी डलते हुए दिख रहा है, लेकिन आपको दिखना है। और 10 मिनट हाई हीट पे इसको कवर करके पकने देना है। तो बस यहाँ पे देखिए कितनी बड़ी हो गई है साइज़ में, कहिए तो यहाँ पे डबल से ट्रिपल हो गई है साइज़ में। और देखिए फिर मैंने इसको ढक के पकाया है दोबारा और थोड़ा सा भाप निकल जाए तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से कितनी साइज़ में डबल हो चुकी है। अब मैं यहाँ पे साइड में मैंने गर्म पानी बिठाया हुआ था खौलता हुआ, वो थोड़ा सा डालूंगी क्योंकि पकते पकते चाशनी गाढ़ी होने लग जाती है, तो थोड़ा सा यहाँ पे डाल देंगे और थोड़ा सा फिर इसको पका लेंगे पाँच से छः मिनट के लिए। उसके बाद यहाँ पे हमारी rasmalai बनके तैयार हो जाएगी। देखिए कितनी बढ़िया। अब यहाँ पे rasmalai हमारी देखिए बनके तैयार हो चुकी है। ठंडा कर लिया मैंने इसको अच्छे से और ठंडा करने के बाद देखिए rasmalai सारी जो है चाशनी में डूब गई है। देख सकते हैं आप चाशनी में सारी rasmalai डूबी हुई है। इसका मतलब हमारी चाशनी, हमारी rasmalai अच्छे से पक गई है अंदर तक। अगर ये ऊपर तैर रही है तो इसका मतलब ये अभी अच्छे से पकी नहीं है। तो सारी rasmalai डूबी हुई थी और ये भी हमारा जो ये जो दूध हमने बनाया था रबड़ी, ये भी अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो इसके अंदर मैंने डाल दिया सारी rasmalai और इसके बाद इसको इसमें Rasmalai में अच्छे से कवर कर देंगे दूध में और डिप करने के बाद अच्छे से इसको दो घंटे के लिए हम फ्रिज में रख देंगे और अच्छे से, ताकि ये सारा सोख हो जाए जितना भी दूध है मलाई में अच्छे से। तो दो घंटे के लिए इसको फ्रिज में रख देते हैं ढक के। दो घंटे बाद देखिए अच्छे से यहाँ पे rasmalai डिप हो चुकी है अच्छे से। और यहाँ पे देखिए अब मैं सर्व कर रही हूँ एक एक rasmalai को, आप देख सकते हैं अच्छे से डिप हो चुकी है पूरा, इसमें कलर भी अच्छे से चढ़ चुका है क्योंकि ये सफ़ेद थी rasmalai, लेकिन देखिए अब येलो हो चुकी है। अच्छे तरीके से इसने चाशनी को जो है दूध को पी लिया है अच्छे तरीके से और बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी, एकदम सॉफ्ट rasmalai बनके तैयार हुई है। आप भी इस बार इसको ट्राई करिए, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। ये घर पे बनाएंगे तो एक अलग तरह की ही संतुष्टि मिलेगी क्योंकि आपने इसको घर पे बनाया है और पहली बार में ही एकदम परफेक्ट बनके तैयार होगा, यकीन मानिए। बहुत ही आसान है rasmalai घर पे बनाना, बाज़ार से इतना महंगा लाने की ज़रूरत नहीं है, घर पे बना लीजिए, बहुत इजी है इसको बनाना। और आप एक दिन पहले ही त्यौहार से बना के रख लीजिए, ख़राब नहीं होने वाला है बिल्कुल भी ये। तो rasmalai आप बताइएगा आपको कैसी लगी वीडियो। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye.